हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है SOL Solutions। मैं चंदन कुमार हाजिर हूं आप सभी के सामने अपनी एक और नई वीडियो के साथ। सो गाइस, आज की इस नई वीडियो में हम बात करेंगे उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो एसओएल या फिर एनसीवेब या फिर दिल्ली ही यूनिवर्सिटी के किसी भी रेगुलर कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं और उनके पास में बीए पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स का कोर्स है और वो अपने 4th सेमेस्टर में पेपर का नेम क्या है, आपके पेपर यानी सब्जेक्ट करने में global politics को पढ़ रहे हैं। तो आज की नई वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नाउ यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप किसी भी ईयर का Question paper एनालिसिस कर रहे हैं और आप लोग अगर S O L, N C web या रेगुलर कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं तो आपको Question paper देखने के लिए सबसे टॉप पे ये देखना है कि इसमें टोटल कितने पेजेस लिखे हुए हैं, क्योंकि ये दिल्ली यूनिवर्सिटी के Question paper की पहचान है कि क्या उसमें मेंशन होता है, कितने पेजेस का पेपर है। इसके अलावा यहाँ पर आप सभी को अपना एग्जामिनेशन रोल नंबर लिखना होता है, जैसा कि आप सभी के एडमिट कार्ड पर मेंशन होता है। आप वैसे यहाँ पर अपना एग्जामिनेशन रोल नंबर जिस भी फॉर्म में आप सभी के दिया गया है उस भी फॉर्म में आप लिख सकते हो। मैं यहाँ पर कुछ भी लिख रहा हूँ, ये पता नहीं किसका एग्जामिनेशन रोल नंबर हो या नहीं हो, मैंने ऐसे नंबर अपनी तरफ से लिख दिया है। इसके अलावा ये जो serial number of question paper है ये, ये आपको अपने आंसर शीट्स पे मेंशन करना होता है और unique paper code it may be change, क्योंकि एस ओ एल और जो एन सी वेब स्टूडेंट्स हैं इनकी वजह से चेंज हो सकता है या हो सकता है आपका अलग हो। लेकिन अगर आपके पास में global politics का सब्जेक्ट है, आप बीए पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स के स्टूडेंट्स हैं, तो आज की नई वीडियो आप सभी के लिए ही है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले हम बात करेंगे इस Question paper में कितना समय आपको मिलेगा, तो 3 घंटे मिलेंगे और कितने नंबर का पेपर आएगा, तो 75 मार्क्स का रेगुलर वालों का और 100 मार्क्स का एस ओ एल के स्टूडेंट्स का। इस Question paper को मिलते के साथ ही आपको ऊपर अपना टॉप पे रोल नंबर लिखना है और यहाँ पर आप सभी को ये पूरा Question paper जो आप सॉल्व करेंगे या तो इंग्लिश भाषा में पूरा का पूरा या हिंदी भाषा में, ऐसा नहीं कि एक क्वेश्चन इंग्लिश में और एक क्वेश्चन हिंदी में, ऐसा नहीं करना। इसके अलावा आप सभी ने जो भी क्वेश्चन करना है उसका क्वेश्चनिंग की नंबरिंग अच्छे तरीके से करना है। और इसके अलावा आप अगर रेगुलर के स्टूडेंट्स हैं तो आपको 8 में से 4 क्वेश्चन करने होंगे और अगर आप एस ओ एल के स्टूडेंट हैं तो अगर 10 क्वेश्चन आएंगे तो 10 में से 5 क्वेश्चन आप सभी को इसमें से करने ही होंगे। इसके बाद में हम बात कर लेते हैं अब एक एक करके अपने सारे क्वेश्चंस की। फर्स्ट क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर आ चुका है, लेकिन ये इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट्स का है। तो सबसे पहले आपको ये बताना है what do you understand by globalization को ग्लोबलाइजेशन यानी हिंदी में हम बात करें तो भूमंडलीकरण, भूमंडलीकरण या फिर वैश्वीकरण क्या है, आपको ये बात करना है। और इसके साथ ही discuss the cultural and technical, इसके आयाम आप सभी को बताना है। डायमेंशंस का मतलब इसके आयाम ही होता है, क्या होता है आयाम। बहुत सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं, तो एक बार इंग्लिश में भी Question पेपर्स को पढ़ लेंगे क्योंकि 15 मिनट मिलता है आप सभी को। और हिंदी वाले स्टूडेंट्स हैं जो यहाँ पर देख सकते हैं वैश्वीकरण से आप क्या समझते हैं, वैश्वीकरण की सांस्कृतिक और तकनीकी आयाम आपसे पूछा गया इस क्वेश्चन के अंदर। तो ये वीडियो आप सभी के लिए अपलोडेड है। सांस्कृतिक आयाम की बात करें तो सांस्कृतिक आयाम बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है वैश्वीकरण के।
अगर हम बात करें सांस्कृतिक आयाम के, तो विश्व की जो संस्कृति है उसको एक संस्कृति बनाने के प्रयास कर रही है। इसके अलावा इंग्लिश भाषा जो है उसका डोमिनेट होता जा रहा है। आज विश्व के बहुत सारे देश ऐसे हैं जो ट्रैवल करके जा रहे हैं, अपनी संस्कृति को एक देश से दूसरे देश तक पहुंचा रहे हैं। इसके अलावा आज जो दुनिया का जो पहनावा है या फूड सिस्टम है, ये सब मिक्स होता जा रहा है एक दूसरे के थ्रू, है ना। तो हमारे पास में अगर हम देखें वैश्वीकरण के सांस्कृतिक आयाम, तो इसके बहुत सारे फैक्टर निकल के आते हैं। वैसे डीप से मैं बात कर चुका हूँ, तो यहाँ पर इन शॉर्ट में ही बात कर रहा हूँ। तकनीकी के आयाम के बारे में बात करेंगे तो हमारी जो गवर्नमेंट्स हैं उन सबको बहुत सारी टेक्नोलॉजी फॉरेन से मिल रही है, ना केवल मिलिट्रियंस के रूप में बल्कि शासन प्रशासन संभालने में भी बहुत सारी तकनीकें ऐसी हैं जो हमें विदेशों से मिल रही है और इसके वजह से ही हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी मिल रहा है। हमारे देश की सरकारें बहुत अच्छे तरीके से शासन संभाल पा रही है, हमारी जो सेनाएँ हैं उसमें आधुनिकता दिख रही है। तो ये सारे कॉन्सेप्ट आप सभी को इस वाले क्वेश्चन के अंदर मेंशन करना है। अगला क्वेश्चन है, आप सभी को इस वाले क्वेश्चन में बताना है कि ग्लोबलाइजेशन के इम्पैक्ट बताने हैं पॉलिटिकल सोवरेनिटी पे। सोवरेनिटी का मतलब होता है स्वयं प्रभुत्ता। स्वयं प्रभुत्ता के ऊपर आज यानी अगर ये बात करूँ तो ये राजनीतिक आयाम पूछा गया, राजनीतिक, राजनीतिक आयाम, ये घुमा के राजनीतिक आयाम आपसे पूछा गया है, आप लोगों को ध्यान रखना है। अब यहाँ पर क्या है स्टेट्स के ऊपर या नेशंस के ऊपर क्या प्रभाव पड़ा है, इसके ऊपर आपको बताना है। तो वैश्वीकरण के राष्ट्र राज्य की राजनीति की स्वयंप्रभुत्ता या क्षेत्रीय स्वयंप्रभुत्ता पर इसने कैसे प्रभाव डाला है। तो अगर हम बात करें राज्य की सरकार का दायरा कमज़ोर होता जा रहा है। पहले सरकार नागरिकता के ऊपर, पहले सरकार क्या करती थी, नागरिकता, नागरिकता पे, उद्योगों पर कठोरता से, उद्योगों पर, इसके अलावा संचार पर, रोज़गार पर, इन सारे फैक्टर्स पे अपना ही नियंत्रण रखती थी, अपना ही क्या करती थी, नियंत्रण रखती थी। नागरिकता अपने हिसाब से देती थी। लेकिन आज के समय में आप किसी देश पे इन्वेस्टमेंट कर दो, आपको नागरिकता मिल जाएगी। आप कहीं पर अपनी इन्वेस्टमेंट नहीं करें, आप अपनी कंपनी शुरू कर दो, वहाँ पर आपको नागरिकता मिल जाएगी। उद्योगों की बात करें तो अब पहले सरकार के हाथ में होता था, हंड्रेड परसेंट गवर्नमेंट ही उस पर क्या करती थी, टैक्स लगाती थी, जितना भी टैक्स लगा सकती है, या फिर गवर्नमेंट जो है वो क्या करती थी, उसमें शेयर्स होते थे गवर्नमेंट के भी और प्राइवेट के, उसमें से गवर्नमेंट जो है वो ज़्यादा डिसीजन मेकिंग होती थी। बट अगर आज के समय में जो प्राइवेट कंपनी है वो पूरे हंड्रेड परसेंट हो सकती है, गवर्नमेंट अगर उन पर दबाव बनाने की कोशिश करती है तो वो देश के बाहर चली जाती है। संचार के साधन देख लो, आज ईमेल्स है, पहले हमें गवर्नमेंट के पोस्ट पे डिपेंड रहना पड़ता था, आज ईमेल्स है। ईमेल्स के अलावा अगर हम बात करें व्हाट्सअप, फेसबुक, ट्विटर, हमारे पास में सोशल मीडिया के अनंत, हमारे पास बहुत सारे ऐसे साधन हैं जिसके थ्रू हम अपनी बात को एक्सप्रेस कर सकते हैं, एक जगह से दूसरी जगह तक अपनी जानकारी को पा सकते हैं। और रोज़गार, एम्प्लॉयमेंट की बात करें हम तो एम्प्लॉयमेंट भी इस तरीके से हम देख सकते हैं कि एम्प्लॉयमेंट जो है एम्प्लॉयमेंट भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर था जो गवर्नमेंट डिसाइड करती थी, लेकिन आज के समय में प्राइवेट इंडस्ट्री जब से आ रही है तो अपने हिसाब से रूल एंड रेगुलेशन बना रही है, लोगों को रोज़गार देती है और लोगों का एक्सप्लोइटेशन भी बहुत ज़्यादा होता है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्वेश्चन नंबर जो थर्ड है, इस वाले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि डिस्कस करना है आपको structure and function World Trade Organization, यानी विश्व व्यापार संगठन जो है इसकी संरचना और इसके कार्य। एक तो इसके वर्क फंक्शंस का मतलब इसका वर्क है, आपको ध्यान रखना है, और इसकी जो संरचना है इसकी, इसका क्वेश्चन पूछा गया है। तो ये मोस्ट पॉपुलर वीडियोस में से एक है डब्ल्यू टी ओ हमारी, जो आप लोगों के लिए ऑलरेडी अपलोडेड है। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो आप वीडियो का एक्सेस कर सकते हैं और यहाँ से आप अपनी पूरी की पूरी वीडियोस देख सकते हैं। ऐसा नहीं है कि वो अगर हमने सिर्फ ग्लोबलाइजेशन के अंदर पढ़ा है तो ग्लोबलाइजेशन के अंदर 3rd ईयर के स्टूडेंट्स टॉपिक सेम है तो आप किसी भी वीडियो से पढ़ सकते हैं। बस आप लोगों को पता होना चाहिए कि क्या चीज़ें हैं, क्या चीज़ें नहीं पूछी गई है और वैश्विक अर्थव्यवस्था में इसकी क्या भूमिका है। तो अगर हम इसके कार्यों की बात करें तो कई सारे कार्य हैं इंटरनेशनल लेवल पर, विश्व से जुड़े हुए, व्यापार से जुड़े हुए जो भी कानून है वो बनाता है, दो देशों के बीच में बहुपक्षीय समझौते करवाता है या दो से अधिक देशों के बीच में, जैसे इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय संधियाँ करता है। अंतर्राष्ट्रीय संधियाँ आप सभी को ट्रिप्स के बारे में मैंने बताया था, trade related intellectual property rights, तो जो बौद्धिक संपदा का अधिकार है इसको सख्ती से लागू करने की कोशिश करता है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर बन जाता है आप सभी के एग्जाम में, क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है, बढ़िया क्वेश्चन है मेरे हिसाब से। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर 4 है, इसमें आपसे पूछा गया है what do you understand by global social movement, यानी वैश्विक सामाजिक आंदोलन से आप क्या समझते हैं, और डिस्कस करना है इसके इम्पैक्ट वर्ल्ड पॉलिटिक्स पे, विश्व की राजनीति पे इसके क्या प्रभाव है। तो वैश्विक सामाजिक आंदोलन क्यों हो रहे हैं, विश्व स्तर पे समाज में आंदोलन क्यों हो रहे हैं, तो उसका एक ही रीज़न है, उसका नाम है globalisation, G L B, globalisation है ना, या फिर हम ये भी कह दें L P G, L P G, इस मॉडल के through liberalisation, privatisation and globalisation, इसकी वजह से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आज बहुत ज़्यादा क्या हो रहा है, विरोध हो रहा है। अलग अलग फोरम बन चुके हैं विश्व स्तर पर, क्योंकि विश्व स्तर पर आज एक्सप्लोइटेशन है, जो विकसित कंपनियां हैं वो गरीब देशों में जा रही है और वहाँ पर बहुत ज़्यादा क्या कर रही है, अपने व्यापार को एक्सपेंड करके वहाँ के मजदूरों का शोषण कर रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये बहुत ही ज़्यादा निबंध लिखना है। निबंध देखो, वैश्विक तापमान जिसे हम ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं, जिसे इंग्लिश में लिखा हुआ आया है, या फिर जो जलवायु परिवर्तन इसे क्लाइमेट चेंज कहते हैं, इनका कारण क्या है, तो C F C chlorofluorocarbon, C O two carbon dioxide gas, इसके अलावा मीथेन, मीथेन, मीथेन ऐसी गैसें हैं जिनका फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा हो रहा है और इन गैसों के बढ़ने से आज विश्व स्तर पर इसके इम्पैक्ट जो है वो देखे जा रहे हैं। विश्व का तापमान बढ़ रहा है, ओ थ्री जो है, ओजोन जो गैस है, ओजोन जो लेयर है, ओजोन जो लेयर है, ओजोन परत जो है उसमें छिद्र हो रहे हैं, ओजोन परत में छिद्र हो रहे हैं, जिसकी वजह से विश्व का जो तापमान है वो धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है। तो इसके बारे में मैंने आप लोगों को बिल्कुल डिटेल वाइज बताया, अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो वो वीडियो आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी को ये बताना है कि परमाणु प्रसार की चर्चा चर्चा करनी है आपको और परमाणु अप्रसार पर के लिए उठाए गए कदम। तो आप लोग एनपीटी, आप इसके अंदर एनपीटी, C T B T, C T B T, A B M, इसके अलावा I A, I A E A, इसके बारे में आप बता सकते हो। ये संस्थाएं हैं जो परमाणु, देखो ये तो संस्था है और इसके अलावा ये तीनों समझौते हैं, ये तीनों समझौते हैं जो कि परमाणु के प्रसार को रोकने के लिए किए गए थे। ये मैंने आप लोगों के लिए जो तनाव शैथिल्य वाली वीडियो है उसके अंदर डिटेल वाइज एक्सप्लेन कर रखा है कि किस तरीके से परमाणु प्रसार करने में इनकी भूमिका है। और इसके अलावा आई ए ई ए अंतर्राष्ट्रीय आणविक ऊर्जा एजेंसी जो है ये किस तरीके से कार्य करती है इसके बारे में भी मैंने बता रखा है। एन पी टी का मतलब ये होता है परमाणु अप्रसार संधि, तो ये 1968 में लागू हुई थी, ये 1963 में है, ये ए बी एम जो है 1971 में है, और आई ए ई ए जो है ये भी अप्रोक्सीमेटली उन्नीस सौ बहत्तर के अप्रोक्स में या उन्नीस सौ सत्तर इकहत्तर के करीब में ही है। तो इनकी ये क्यों हुई थी, ये परमाणु स्तर वैश्विक स्तर पर बहुत ज़्यादा बढ़ रहा था, अमेरिका सोवियत संघ दोनों मिलकर परमाणु हथियार डेवलप करते जा रहे थे, जिससे पूरे विश्व के लिए खतरा था और इसी वजह से। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए शॉर्ट नोट के लिए देख रहे हैं, क्वेश्चन बड़ी जल्दी खत्म हो गया आज, क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर छः और ये question number seven, question number seven रह गया आज किस वीडियो में लग रहा है। चलो कोई बात नहीं, अगली वीडियो में जब हम आप लोगों के लिए बनाएंगे इस टॉपिक की तो आप लोगों के लिए वो पहले आ जाएगा। इसमें हम बात करेंगे कि नहीं दो पर आपको संक्षिप्त टिप्पणी करनी है। संक्षिप्त टिप्पणी का मतलब सिंपल सा ये होता है कि आपको शॉर्ट नोट लिखना है। शॉर्ट नोट इस पर आपको किस किस टॉपिक पे लिखना है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष I am F, इसकी वीडियो भी आप लोगों के लिए बनी हुई है, पाँच से ज़्यादा वीडियो बनी हुई है, तो आप इन वीडियो को एक्सेस कर सकते हैं। कैसे बनाता है, क्या इसका हिस्ट्री था, सब कुछ इसके फंक्शंस क्या है, सब कुछ बताया गया है। मानव सुरक्षा क्या है, तो हर तरह की खतरों से आज़ादी मानव सुरक्षा कहलाती है। प्रवासन क्या है, है ना, जिसे हम प्रवास भी बोलते हैं, तो ये क्या है इसके बारे में आपको लोगों को बता रहा है। और वैश्विक सामान्य विरासत क्या है जो विश्व स्तर पर, इसके बारे में आप सभी को एक्सप्लेन करना है। होपफुली आज की इस नई वीडियो से आप सभी को बहुत वैल्यू मिलेगी और इसी प्रकार की इंटरेस्टिंग वीडियोस पाने के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक करेंगे, अधिक से अधिक मित्रों तक शेयर करेंगे और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे ताकि अगली वीडियो जैसी आप सभी के लिए आए उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। इसके अलावा अगर आप लोग हम लोगों से कनेक्ट होना चाहते हैं तो आप इन नंबर्स के थ्रू हमसे कनेक्ट हो सकते हैं। इसके अलावा आपका कोई भी क्वेरी है, कोई भी डाउट है तो आप वहाँ से हमें भेज सकते हैं। इसके अलावा अगर आप लोग हमें वेरियस सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पे फॉलो करना चाहते हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जैसे आप टेलीग्राम पे हमसे जुड़ सकते हैं, Instagram पर आप अपनी क्वेरीज को शेयर कर सकते हैं और साथ ही साथ हमें सब्सक्राइब करके फ्री वीडियो का आनंद ले सकते हैं। चलिए मिलते हैं हम आपसे अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।